हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से इस यूट्यूब चैनल Rail Knowledge में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं जयपुर जंक्शन से खाटुश्याम जी तक चलने वाली ट्रेनों के बारे में। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं जयपुर जंक्शन से रींगस जंक्शन के बीच कुल सत्रह ट्रेनें चलती हैं, जिनमें दोस्तों नौ मेल एक्सप्रेस टाइप की train, तीन डेमू, तीन सुपरफास्ट, एक पैसेंजर और एक हमसफ़र कैटेगरी की train चलती है। दोस्तों, इनमें जो हमारी पहली train रहने वाली है वो है two zero four nine seven Rameshwar Rameswaram Firozpur Cantt Humsafar express train. दोस्तों, यह साप्ताहिक हमसफ़र कैटेगरी की सुपरफास्ट train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों, यह train प्रत्येक शुक्रवार को जयपुर से रींगस जंक्शन के बीच संचालित होती है। दोस्तों, अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की, तो यह train जयपुर जंक्शन से रींगस जंक्शन की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन 80 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से 45 मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों, इस train का जयपुर जंक्शन से रींगस के बीच कोई भी स्टेशनों पर ठहराव नहीं रहता है। दोस्तों, यह train प्रत्येक शुक्रवार को जयपुर जंक्शन से रात में एक बज के तीस मिनट पर रवाना होकर रींगस जंक्शन रात में दो बज के पंद्रह मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों, हमारी जो अगली train है वो है one nine eight zero seven Kota Hisar via Loharu express train की। दोस्तों, यह सप्ताह में चार दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन पश्चिम मध्य रेलवे जोन करता है। दोस्तों, यह train जयपुर से प्रत्येक सोमवार, बुधवार, गुरुवार एवं शनिवार को रींगस के लिए चलती है। दोस्तों, अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की, तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से सत्तावन मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों, इस यात्रा के दौरान इस train का दो स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों, यह train प्रत्येक सोमवार, बुधवार, गुरुवार एवं शनिवार को जयपुर जंक्शन से सुबह में पाँच बजे चलकर डेरका बालाजी चोमू सामोद के रास्ते रींगस जंक्शन सुबह में पाँच बज के सत्तावन मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों, हमारी जो अगली train रहने वाली है वो है one nine eight one three Kota Hisar via Churu express train की। दोस्तों, यह सप्ताह में तीन दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन भी पश्चिम मध्य रेलवे जोन करता है। दोस्तों, यह train प्रत्येक मंगलवार, शुक्रवार एवं रविवार को जयपुर जंक्शन से रींगस जंक्शन के बीच संचालित होती है। दोस्तों, अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की, तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से सत्तावन मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों, इस train का भी दो स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों, यह train प्रत्येक मंगलवार, शुक्रवार एवं रविवार को जयपुर जंक्शन से सुबह में पाँच बजे चलकर रींगस जंक्शन उसी रींगस जंक्शन उसी दिन पाँच बज के सत्तावन मिनट पे पहुंचती है।
इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है one seven zero two zero Hyderabad Hisar साप्ताहिक एक्सप्रेस train. दोस्तों यह train प्रत्येक सोमवार को जयपुर जंक्शन से रींगस जंक्शन के लिए संचालित होती है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर जंक्शन से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन 70 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से इक्यावन मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस train का जयपुर से पे ठहराव नहीं रहता है। दोस्तों यह मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन दक्षिण मध्य रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train प्रत्येक सोमवार को जयपुर जंक्शन से सुबह में पाँच बज के पचास मिनट पर चलकर रींगस जंक्शन उसी दिन सुबह में छः बज के इकतालीस मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero nine seven one six Tirupati Hisar superfast special fare special train की। दोस्तों यह साप्ताहिक सुपरफास्ट कैटेगरी की train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह साप्ताहिक train है जो प्रत्येक गुरुवार को जयपुर से रींगस के बीच संचालित होती है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन बहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से 50 मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का एक स्टेशन पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train प्रत्येक गुरुवार को जयपुर जंक्शन से सुबह में पाँच बज के पचपन मिनट पर चलकर डहर का बालाजी ठहराव लेते हुए रींगस जंक्शन सुबह में छः बज के पैंतालीस मिनट पे पहुंचती है। दोस्तों यह सीमित समय तक चलने वाली train है जो 4 अप्रैल 2024 तक ही संचालित होने वाली है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero four seven zero four Jaipur Bathinda passenger special. दोस्तों यह पैसेंजर टाइप की train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह सप्ताह के सातों दिन संचालित होने वाली train है जो जयपुर से रींगस के बीच संचालित होती है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन 40 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और 30 मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का सात स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train रोजाना जयपुर जंक्शन से सुबह में नौ बज के पैंतीस मिनट पर चलकर डहरका बालाजी, चौमू सामोद, गोविंदगढ़, मलिकपुर होते हुए रींगस जंक्शन सुबह में ग्यारह बज के पाँच मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero nine six double three Jaipur Narnaul Khatu Shyam Mela DEMU special train. दोस्तों ये डेमू टाइप की सप्ताह में दो दिन संचालित होने वाली train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन इक्यावन किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से अपनी यात्रा एक घंटे और दस मिनट में तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का चार स्टेशनों पर ठहराव हो रहता है। दोस्तों यह train 24 फरवरी 2024 तक ही संचालित होने वाली train है। और दोस्तों, यह train प्रत्येक मंगलवार एवं शनिवार को जयपुर जंक्शन से सुबह में दस बज के चालीस मिनट पर चलकर डैर का बालाजी, चोमू सामोद, गोविंदगढ़, मलिकपुर होते हुए रींगस जंक्शन उसी दिन ग्यारह बज के पचास मिनट पे रींगस जंक्शन पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है one two four zero three Prayagraj Bikaner superfast express via Fatehpur Shekhawati. दोस्तों यह सप्ताह में चार दिन संचालित होने वाली सुपरफास्ट कैटेगरी की train है और इस train का संचालन उत्तर मध्य रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train प्रत्येक मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार एवं रविवार को जयपुर से रींगस के बीच संचालित होती है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी साठ किलोमीटर को करीबन तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा की स्पीड से सत्तावन मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। दोस्तों जयपुर से रींगस के बीच इस train का कोई भी स्टेशन पर ठहराव नहीं रहता है। दोस्तों यह train प्रत्येक मंगलवार, बुधवार, शुक्रवार एवं रविवार को जयपुर जंक्शन से दोपहर में बारह बज के पैंतीस मिनट पर चलकर रींगस जंक्शन दोपहर में एक बज के बत्तीस मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है two zero four zero three Prayagraj Bikaner superfast express via Loharu. दोस्तों यह सप्ताह में तीन दिन संचालित होने वाली सुपरफास्ट कैटेगरी की train है और इस train का संचालन भी उत्तर मध्य रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन तिरसठ किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से सत्तावन मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। दोस्तों यह train प्रत्येक सोमवार, गुरुवार एवं शनिवार को जयपुर जंक्शन से दोपहर में बारह बज के पैंतीस मिनट पर चलकर रींगस जंक्शन उसी दिन दोपहर में एक बज के बत्तीस मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero four seven zero six Jaipur Shri Ganganagar special fare special train की। दोस्तों यह सप्ताह के सातों दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी साठ किलोमीटर को करीबन अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और दो मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का दो स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train रोजाना जयपुर जंक्शन से दोपहर में एक बज के पाँच मिनट पर चलकर डहर का बालाजी चोमू सामोद होते हुए रींगस जंक्शन दोपहर में दो बज के सात मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero four seven one two Bandra terminus Bikaner special fare special via Jaipur.
दोस्तों, यह साप्ताहिक मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन भी उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों, अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन अट्ठावन किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और दो मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। दोस्तों, यह train प्रत्येक शुक्रवार को दोपहर में तीन बज के दस मिनट पे जयपुर जंक्शन से चलकर रींगस जंक्शन शाम में चार बज के बारह मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है one four seven zero six Dahar का बालाजी भिवानी अनरिजर्व एक्सप्रेस train की। दोस्तों यह सप्ताह के सातों दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन भी उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train डहर का बालाजी जय से रींगस की कुल दूरी सत्तावन किलोमीटर को करीबन सत्तावन किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे में अपनी यात्रा तय करती है। दोस्तों इस train का डहर का बालाजी से रींगस के बीच तीन स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train रोजाना डहर का बालाजी से दोपहर में तीन बज के पैंतालीस मिनट पर चलकर चोमू सामोद गोविंदगढ़ मलिकपुर होते हुए रींगस जंक्शन शाम में चार बज के पैंतालीस मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero four eight six one Jaipur Churu DEMU special train. दोस्तों यह सप्ताह के सातों दिन संचालित होने वाली डेमू टाइप की पैसेंजर train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन 41 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और सत्ताईस मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का सात स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train जयपुर जंक्शन से रोजाना शाम में चार बज के चालीस मिनट पर चलकर डहर का बालाजी चोमू सामोद गोविंदगढ़ मलिकपुर होते हुए रींगस जंक्शन शाम में छः बज के सात मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है one four seven zero two Amarapur Aravalli express train. दोस्तों यह सप्ताह के सातों दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन भी उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन बावन किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और आठ मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का दो स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train रोजाना जयपुर जंक्शन से शाम में छः बजे चलकर चोमू सामोद होते हुए रींगस जंक्शन शाम में सात बज के आठ मिनट पे पहुंचती है।
इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero four eight zero two Jaipur Sikar DEMU special train. दोस्तों यह डेमू टाइप की पैसेंजर train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह सीमित समय तक संचालित होने वाली 31 मार्च 2024 तक संचालित होने वाली train है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन 48 किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और 15 मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का सात स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों अगर बात करें इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train दोस्तों यह train रोज़ाना जयपुर जंक्शन से शाम में सात बज के पच्चीस मिनट पर चलकर रींगस जंक्शन रात में आठ बज के चालीस मिनट पे पहुंचती है।
इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है one nine seven zero one Sainik express train. दोस्तों यह सप्ताह के सातों दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन तिरपन किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से एक घंटे और सात मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का तीन स्टेशनों पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train जयपुर जंक्शन से रोज़ाना रात में आठ बज के पैंतालीस मिनट पर चलकर रींगस जंक्शन रात में नौ बज के बावन मिनट पे पहुंचती है। इसके बाद दोस्तों हमारी जो अगली train है वो है zero four seven one six Sainagar Shirdi Bikaner special fare special train की। दोस्तों यह train सप्ताह में एक दिन संचालित होने वाली मेल एक्सप्रेस टाइप की train है और इस train का संचालन भी उत्तर पश्चिमी रेलवे जोन करता है। दोस्तों अगर बात की जाए इस train के ट्रेवल टाइम की तो यह train जयपुर से रींगस की कुल दूरी 60 किलोमीटर को करीबन सड़सठ किलोमीटर प्रति घंटा की औसत स्पीड से तिरपन मिनट में अपनी यात्रा तय करती है। और दोस्तों इस यात्रा के दौरान इस train का एक स्टेशन पर ठहराव रहता है। दोस्तों यह train प्रत्येक सोमवार को जयपुर जंक्शन से रात में नौ बज के पंद्रह मिनट पर चलकर रींगस जंक्शन रात में दस बज के आठ मिनट पे पहुंचती है। तो दोस्तों यह थी जयपुर जंक्शन से खाटू श्याम जी रींगस तक चलने वाली सभी ट्रेनों की जानकारी। दोस्तों उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आई। अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक पर शेयर करना ना भूलें। और हाँ दोस्तों अगर चैनल पे पहली बार आए तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर से दबा लें ताकि चैनल पे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचता रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक।